DILBAR YASEEN, तुम अपने वीडियोस में अपने लानती होने का इंट्रोडक्शन सबसे पहले देते हो। तुम अपने वीडियो में ये कह रहे हो कि ऊपर कुछ लिखा होता है, नजमा की मैं बात कर रही हूँ, नजमा की वीडियो के लिए कि ये लोग ऊपर कुछ लिखते हैं, अंदर कुछ। तुम क्या करते थे? तुम तो अपने नाना, मामी सबको लिखते थे कि मर गई, और अंदर क्या होता था? पड़ोसी मरा होता था। तो खुद को देखो यार, तुमने अपनी माँ के साथ क्या किया है जो तुम दूसरों को शर्म और उसका एहसास दिला रहे हो? तुमने अपनी माँ के साथ क्या किया? उसका उसका करेक्टर एसेसिनेशन किया ना, तुम उसके बेटे थे ना, वो चाहे जैसी थी, उसका पास जैसा रहा हो, उसने तुमको पैदा किया था, हाँ? और तुम दूसरे को ये लेक्चर दे रहे हो कि उसको तमीज़ सिखा रहे हो। वाह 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 वाह, तुम भी खुद तीन बच्चों के बाप हो और तुम अपने बच्चों को क्या तरबियत दे, दे रहे हो? सलमा जैसे बच्चे हैं तुम्हारे? सलमा जिस तरह की भी एजुकेशन दिला रही हो, उनके बात करने के, रहने सहने से पता चलता है कि वो कितने तमीज़दार बच्चे हैं। उनका बात करने का लहजा बताता है कि वो क्या पढ़ रहे हैं। और तुम्हारी इस इन वीडियो से पता चलता है कि तुम किसके इशारे पर वीडियो बनाते हो। क्या तुमने अपनी अपनी अपने बारे में कभी सोचा है कि तुम्हारे तुम्हारी फैमिली के अलावा, तुम्हारी वाइफ के अलावा पीछे किससे क्या संबंध रहे हैं? दुबई क्या करने के लिए गए थे तुम? वो जो वॉइस लीक हुई थी किसी औरत के साथ या औरतों के साथ, वो क्या था? वो क्या था DILBAR YASEEN? तुम्हारा नेचर ही, तुम्हारा हाव भाव, नेचर, ये सब तुम्हारा इंट्रोडक्शन देता है। लानती चेहरा तुम्हारा, बेगैरतों जैसा। मतलब बातें करने के लिए तो तुमको, तुम मुंह खोलते हो और बेगैरती टपकती है। Shame on you DILBAR YASEEN, shame on you. मतलब ये शेम ऑन यू इसलिए कर, कह रही हूँ कि एक मर्द होते हुए तुम एक बेगैरत इंसान हो तुम, और एक मजबूर औरत का इस तरह से तुम मजाक उड़ा रहे हो, उसको परेशान कर रहे हो। खुदा की लानत बरसेगी तुम पर। मतलब जो सलमा सलमा करके तुम ये बकवास करते रहते हो ना, आए दिन अपनी खाला को जो एड्रेस करते रहते हो ना, उससे पता चलता है कि तुम किन संस्कारों के हो, तरबियत तुम्हारी कैसी हुई है।
सलमा के तो बच्चों की तरबियत तुम सबको बता रहे हो ना? खुद की देखो और तुम क्या तरबियत अपने बच्चों को दे रहे हो? और ये सोच लेना कि सलमा के आंसुओं की एक एक बूंद की कीमत तुम्हें चुकानी पड़ेगी। एक एक बूंद की कीमत। और जो तुम जिसके अपनी मालकिन जिसके इशारे पर ये सब बोल रहे हो ना, वही तुम लोगों को लात मारेगी पीछे से, वही किक आउट करेगी। और वो तो औरत, मैं क्या कहूँगी कि वो औरतों के नाम पर एक धब्बा है धब्बा है। एक भोला सा चेहरा बना के और बकवास करती है वो, लानत है उस पर, उस औरत पर। मुझे तो तुम लोगों की सोच पर तरस आता है। आज तुम्हारी बहन के साथ इतनी मिस हैपनिंग हुई है, कोई दूसरा भाई होता तो बहन के दुख दर्द में शामिल रहा हो, होता। और यहाँ पर बैठ के तुम उस घटिया औरत के इशारे पर वीडियो बना रहे हो सलमा के ऊपर। शर्म करो DILBAR, ऊपर वाले का खौफ खाओ। जिस तरह से तुम सलमा को बदनाम करने में लगे हुए हो ना, ये तुम लोग, ये तुम्हारी अपनी छोटी खाला के जो ये किराए के टट्टू हो ना तुम सब, पहले उसी के ही अगेंस्ट रहते थे ना, उसको भी तो तुम्हारी वीडियो लीक हुई थी, क्या कहते थे एजाज शाह से। शर्म है तुम लोगों पर, shame on you, shame on you. दोस्तों, अगर वीडियो मेरी पसंद आई हो तो please like, share and subscribe कीजिए। अपनी नई वीडियो के साथ फिर आऊँगी, तब तक के लिए नमस्ते, सलाम, सत श्री अकाल। Okay, bye bye, good night.